आज की कहानी है Ek Sard रात जो आग सी गर्म थी। लेखिका geetashree, स्वर vaidehi. वह नए साल की शाम थी, उन्माद और उत्तेजना से भरी हुई शाम। वैसे तो सप्ताहांत में पब की रातें ऐसी ही होती हैं, कोई किसी की आवाज़ नहीं सुनता, उत्तेजक शोर सबको बहरा बना देता है, अपनी आवाज़ भी नहीं सुन पाते लोग। फिजा में तेज तैरती हुई तीखी धुन, रंग बिरंगी रोशनी और अपने में डूबे हुए बेढब जोड़े। वह शाम ज़रा अलग सी थी। नए साल की शाम अलग तरह के जोश से भरी हुई शाम होती है, जिसमें उम्मीदों के सितारे टके होते हैं, नए संकल्पों के दिए टिमटिमाते हैं। उस शाम लगभग हर बार और मॉल रूमानी जोड़ों से भरा हुआ था। मॉल्स में तो क्रिसमस से ही सजावट होती है, वह नए साल तक रहती है। मॉल्स जगमगा रहे थे। इन सबके बीच एक अकेली टूटी हुई लड़की बाहर खड़ी होकर समय का प्रवाह देख रही थी। उसने मॉल के अंदर जाने की हिम्मत भी नहीं की। इतनी भीड़, इतनी भीड़ में तो वह कुचल ही जाएगी, और अकेले जाने से भी क्या फ़ायदा। कपल्स के बीच, जिनमें कुछ लोग इस तरह हाथों में हाथ डालकर घूम रहे हैं और हाथ और माथे पर चुंबन करते हुए चल रहे हैं कि उसे खुद ही शर्म आ जाए। नहीं नहीं, लड़की ने सोचा और मॉल के अंदर नहीं गई। इस वक्त वह अपने टूटे हुए दिल के और छूटे हुए प्यार के बारे में सोच रही थी। वह किसी को याद कर रही थी। उसका प्यार छूटे हुए अब तो चार पाँच महीने हो गए थे। छोटी सी बात पर इतना झगड़ा बढ़ा था कि उसका प्रेमी प्रियंवद उससे रूठ कर चला गया था, हमेशा हमेशा के लिए उसकी ज़िंदगी से दूर। अब वह थी और उसकी तन्हाई थी। भीतर की तन्हाई मेले की अपार भीड़ पर भारी पड़ती है। प्रियंवद के जाने के बाद लड़की का मिजाज, उसका काम, स्वभाव सब कुछ बदल गया था। वह अपने पुराने चोले को बदल देना चाहती थी, नए अवतार में आना चाहती थी। जिंदगी ने जो झटका दिया उससे संभल नहीं पा रही थी। अब लड़खड़ाते हुए ही वह जिंदगी को झटका देने के बारे में गंभीरता से सोच रही थी। पुराने साल की तरह उसका प्रेम उसे त्याग कर चला गया था। उसे उसकी भरपाई चाहिए, सिंगल नहीं रहना चाहती थी। उसके दफ्तर में उसके सिंगल होने की खबर फैलते ही तरह तरह की बातें होंगी। कई दावेदार उम्मीदवार पैदा हो जाएंगे, कुछ लोग चिपक जाएंगे जिनसे पीछा छुड़ाना मुश्किल हो जाएगा।
वो ये भी जानती थी कि नया प्रेमी ढूंढना सब्जी खरीदने की तरह नहीं है। बाजार से आलू टमाटर की तरह खरीद कर लाए और पकाकर खा लिया। प्रेम को पकने के लिए वक्त चाहिए। प्रियंवद के साथ वक्त लगा था, आसान नहीं था प्रेम करना और तीन सालों तक निभा ले जाना। यहाँ बात बात पर प्रेमी जोड़े ब्रेकअप कर लेते हैं, झटके से मुंह फेर कर अपने अपने रास्ते चल पड़ते हैं। इस भावुक लड़की के लिए न प्रेम में पड़ना बहुत आसान था, न प्रेम से छूटना। वह इस शाम छूट चुके प्रेम के बारे में सोचना नहीं चाहती थी। उजड़ा हुआ चेहरा लेकर तन्हा तन्हा घूमते ऊब गई थी। कहीं कुछ देर बैठकर नए साल के संकल्पों के बारे में सोचना चाहती थी, जिससे फिर से प्रेम में पड़ना कतई शामिल न होगा। ऐसा नहीं कि उसने कोई साथी ढूंढने की कोशिश नहीं की, अपना सिंगल होने का स्टेटस हटाना जो था। पार्ट टाइम साथी तत्काल ढूंढ लेना चाहती थी, जिसके साथ कुछ वक्त तो कटे। प्लान करके प्रेम नहीं किया जा सकता, इस बात को वह जानती थी। प्लान करके साथी तो ढूंढा जा सकता है, प्रेम नहीं। इस खोज के पीछे प्रियंवद को ये दिखाने की मंशा होगी कि देखो, तुम्हारे जाने से अकेले नहीं हम। ये दुनिया अभी उतनी विकल्पहीन नहीं हुई है, हर चीज़ की भरपाई हो सकती है, सामान हो या इंसान। रोते कलपते दिन नहीं काटना, उदासी के बादल एक दिन छटेंगे ही। विकल्प खोजने की कोशिशें जारी हैं। इसके लिए इन दिनों वो ज़्यादा देर तक ऑफिस में रहने लगी थी। डेटिंग साइट्स पर जाती, सोशल साइट्स पर जाती और किसी संभावित बॉयफ्रेंड की तलाश करती, मगर अफसोस, उसके हाथ इतनी मेहनत के बाद भी खाली रहते। हर तलाश के बाद वह और निराश हो जाती। जैसे जैसे देर हो रही थी, निराशा गहरा रही थी। उदासी स्थायी भाव की तरह उसके चेहरे पर चिपकने लगी थी। नए साल पर अकेले पार्टी के ख्याल से ही वह घबरा रही थी। कोई उपाय भी तो नहीं था। उसे प्रियंवद को दिखाना था किसी के चले जाने से चमन खाली नहीं होता। उससे बेहतर साथी ढूंढकर अपने खालीपन को भरने की कोशिश में वो बार बार हार रही थी। लड़के मिलते थे, प्रस्ताव आते थे, मगर प्रियंवद से बेहतर कोई मिले तब ना।
उसमें जो कशिश थी, जो रुमान था, वो कहीं नहीं। दोनों का तीन वर्षों का संग साथ भी था। एक दूसरे के अच्छे दोस्त भी थे। उसका जाना बहुत खल गया। उसे पता ही नहीं चला कि कब प्रियंवद का हाथ उसकी हथेलियों से छूटकर कहीं और जा मिला है। क्या ऐसे संबंधों में प्रतिबद्धताएं नहीं होती? क्या प्रतिबद्धताएं पहले घोषित करना चाहिए? वो तो हर संबंध के साथ चुपचाप चलती है, अपने मौन में रहा करती है। वो तो खुद कितनी प्रतिबद्ध थी प्रियंवद के प्रति। उसके रहते कभी सोचा नहीं कि पब या बार में किसी और के साथ समय गुजारा भी जा सकता है। जाने कितने प्रस्ताव मिले होंगे, सबको हंसकर ठुकरा देती। वह प्रियंवद के प्यार में पड़ चुकी थी। दोस्ती अपने प्रगाढ़तम रूप में पहुंच चुकी थी। बस कस्में वादे, प्यार वफा की बातें कभी न हो पाई बीच में। रह रह कर सवाल उठ रहे उसके मन में कि क्या दोनों एक दूसरे के लिए सिर्फ टाइम पास थे? एक दूसरे के खालीपन को, अकेलेपन को भर रहे थे। तीन साल इतनी घनिष्ठता में कटे कि उसने प्रियंवद से बाहर कुछ सोचा ही नहीं। उसे भनक तक न लगी कि प्रियंवद उसके साथ रहा, उसके बाहर भी संभावनाएं तलाशता रहा। यूं तो वह उसके साथ बंधा न था और न ही वह कोई स्थायी बंधन ढूंढ रहा था। उसे बंधन मुक्त रिश्ते की तलाश थी जिसे वह व्यक्त न कर सका। कई बार खुलकर व्यक्त न कर पाना बहुत बड़ा नुकसान कर जाता है, जिसकी भरपाई नहीं हो पाती। किसी एक के लिए तो बहुत घातक स्थिति है। वो जो एक संबंध को स्थायी मानकर निश्चिंत हो जाता है, वो जो उसके बाहर कुछ न खोज पाता है, न सोच पाता है, न बोल पाता है, सबसे अधिक चोट वहीं खाता है। वो चोट खा चुकी है, उसे किसी और की तलाश है। उसे धोखे ने शिकारी में तब्दील कर दिया है। साल की अंतिम रात दिसंबर की कड़कड़ाती ठंड थी। सड़क पर चलते हुए उसने नया ऊनी स्टोल गले में लपेट लिया। उसके फोन में गाना बज रहा था, हाई हील ते नच्चे तो तू बड़ी जच्चे। अपने ही आप उसके कदम इस गाने पर थिरकने लगते थे। प्रियंवद के साथ ऐसे गानों पर डांस करते हुए उसे कितना अच्छा लगता था। वह खो जाती थी उसकी आंखों में और धीरे धीरे प्रियंवद में।
प्रियमवत की यादों से खुद को झट से बाहर किया। अब क्या करे वह? उसे सामने वही पब नजर आया जहां वह प्रियमवत के साथ आती थी। उसने अपनी जेब से सिगरेट निकाली और धीरे धीरे सिगरेट पीते हुए वह उस पब के सामने बनी बेंच पर बैठ गई। उसे इस मौसम में सिगरेट बहुत पसंद थी और प्रियंवद को सबसे ज़्यादा चिढ़ थी इस सिगरेट की आदत से। उसने धुएं में प्रियंवद के ख्यालों को उड़ा दिया। कितना अच्छा होता बीते हुए दिन सिगरेट की तरह होते, उन्हें धुएं की तरह उड़ा देती। ऐसा सोचते ही उसने दूसरी सिगरेट निकाल ली, फिर तीसरी। जैसे ही वह तीसरी सिगरेट पीने जा रही थी तभी एक आवाज़ से चौंक गई। मैडम जी, एक तो सिगरेट पीना ही गलत है और उस पर तीन तीन सिगरेट अकेले पीना, ये तो और भी गलत, पाप कर रही हैं। आवाज़ में हास्य की लय थी। कोई चूहल के मूड में था। उसने पीछे मुड़कर देखा, करीब छह फीट का स्मार्ट हट्टा कट्टा लड़का उसके सामने था। ब्लैक टी शर्ट पर पब का नाम लिखा था। उससे पता चल गया था कि वह पब में काम करता होगा, मगर वह इधर क्यों आ गया? वैसे आप पर ना रेड कलर ज़्यादा अच्छा लगता है, वह बोलता ही जा रहा था। उदास चेहरे वाली उस तन्हा लड़की को गुस्सा आया। वह तो बीते हुए दिन सिगरेट के धुएं में उड़ाने पर तुली थी। शायद कुछ सिगरेट और खर्च होती और सारे दिन धुआं हो जाते। मुक्ति मिलने की पूरी संभावना थी। अचानक इस आवाज़ ने मुक्ति मार्ग में बाधा खड़ी कर दी। उसे टोक कर, किसी भी टोटका को करते समय टोकना गुनाह, काम की सिद्धि नहीं होती। उसका मनोरथ भी अधूरा रह गया। किसी ने टोक दिया, धुएं का टोटका पूरा न हो सका। उसने गुस्से से उस लड़के को घूरा जो उसे अकेले समझकर लिफ्ट लेने आ चुका था। ओ मिस्टर, क्या आप सभी लड़कियों का इतना ही ख्याल करते हैं? उसने अपने लाल रंग के ऊनी स्टोल को अपने गले से उतार लिया। ना जी ना, सभी का ऐसा ख्याल क्यों रखेंगे? वो तो जब लगता कि इधर का हाई हील का डांस अपने सर पर नहीं होगा तभी बात करने की कोशिश करते हैं। उसने लड़की की हाई हील्स की ओर देखा। लड़की की हंसी छूट गई। उसने हंसते हंसते पूछ लिया, हम्म, तो गर्ल्स वेलफेयर सेंटर वेंटर कोई खोला है क्या आपने? नहीं जी, दरअसल आप यहाँ तीन चार दिनों से आ रही थी।
आप बैठी रहती और चली जाती। सत्ताईस तारीख से मैं आपको इसी तरह अकेले देख रहा हूँ। मैं ना जी यहाँ बार में उठाई गिरी का काम करता हूँ। उठाई गिरी? लड़की ने आंखें नचाकर पूछा। हाँ, मतलब जो लोग यहाँ आते हैं, पीते हैं, धुत हो जाते हैं और बाद में पैसा देने से मना करते हैं या कोई और नाटक करते हैं, तो हम उन्हें अंदर से उठाकर उनकी गाड़ी तक लाते हैं या कभी-कभी उनकी मंजिल माने पुलिस स्टेशन तक भी। तो ज़रा हम लोगों को पहचान हो जाती है कहाँ से हाई हील आएगी और कहाँ से नहीं। इंटरेस्टिंग। तो मुझे देखकर आपको क्या लगा? लड़की ने उससे पूछा। मैडम जी देखिए, एक तो अपनी ड्यूटी का समय है और आपको यहाँ अकेले छोड़ने का मन नहीं है। बड़े दिनों के बाद तो किसी ने हंसकर बात की है। चलिए आप अपनी मनपसंद जगह जाकर बैठिए, मैं आपका ड्रिंक वहीं भिजवाता हूँ। बीच बीच में आपसे मिलता रहूँगा। मुझे जाना है। चलिए ना, कहाँ वहाँ ठंड में बैठी रहेंगी। वैसे भी आप जिनके साथ यहाँ आती थीं वो अभी अभी ही यहाँ आए हैं, अंदर ही हैं किसी और लड़की के साथ। अंतिम लाइन सुनकर लड़की को बहुत गहरा धक्का लगा। एकाएक लगा धरती घूमने लगी हो। क्या प्रियमवद, आप जानते हैं उसे? उसने आंखें नीची करते हुए कहा, हाँ मैम। लड़की की आंखों से गुस्से और रिजेक्शन के आंसू निकल पड़े। ओह प्रियमवद, मैम प्लीज़ यहाँ मत रोइए, अंदर चलिए ना, आप वहाँ बैठकर ड्रिंक करिएगा और डांस में आज सारा दर्द भुला दीजिएगा। लड़की ने उस लड़के की तरफ देखा, वह उसे कितना जानता है। उसका मन हुआ कि वह उससे पूछे कि आखिर वह उसके बारे में इतना क्यों जानता है, क्यों वह उसके लिए इतनी फिक्र कर रहा है। उसके मन में सवाल उमड़े और आंखों से बह निकले। उस लड़के ने बहुत हिचकिचाते हुए उसके चेहरे से आंसू पोंछने की कोशिश की। अनजान छुअन से लड़की एकदम से चौंक गई। ठंडे ठंडे गालों पर उसके गर्म गर्म आंसू बहते जा रहे थे। उस लड़के के ठंडे हाथों से वह एकदम से उठ खड़ी हुई। मैं जा रही हूँ, घर जा रही हूँ, उसने आंसू पोंछते हुए कहा। अब कभी इधर लौट कर नहीं आएगी, यह तय करके उठी। रोने धोने के लिए आप ठंडा तन्हा कमरा ही कौन सा कम है। दीवारें भले चुप रहती हैं, चिढ़ाती तो नहीं। मैम प्लीज़, आज नए साल की शाम है, आज इस तरह रो धोकर न जाएं। कल एक नई सुबह आएगी, आप उस नई सुबह को देखिए ना। उसने लड़की को रुमाल देते हुए रोकने की कोशिश की। हवा बेहद सर्द थी। ज्यों ज्यों रात बीत रही थी ठंड बढ़ती जा रही थी। उसका समूचा जिस्म गर्म कोट के बावजूद ठंडा पड़ता जा रहा था। प्रियमवद के बारे में सुनकर वह खुद को संभाल नहीं पा रही थी।
इस वक्त उसे लग रहा था कि ज़्यादा देर रुकी तो भरभरा कर गिर पड़ेगी। निष्ठा जी, प्लीज़ आप अंदर उसी कोने में बैठिए, ड्रिंक करें, डांस एंजॉय करें, मैं आपको वहीं मिलता हूँ। आइए आपकी एंट्री करा दूँ। पहली बार उसने लड़की को नाम से संबोधित किया। रोती बिसूरती लड़की चौंक गई। आप मेरा नाम कैसे जानते हैं? कौन हो तुम? किसने भेजा है तुम्हें मेरे पीछे? लड़की यानी निष्ठा की बड़ी बड़ी आंखें आश्चर्य से फैली हुई थी, जिसमें आंसू की कुछ बूंदें छिटक गई थीं। प्रियंवद सर सेकंड फ्लोर पर हैं, आप फर्स्ट फ्लोर पर आइए। लड़का उसकी दुविधा और पीड़ा दोनों समझ रहा था। वह इस वक्त प्रियंवद का सामना नहीं करना चाहती थी, जिससे टूट कर चोट खाकर यहाँ भटक रही थी। उससे सामना कैसे करे? कैसे अपनी दयनीय सूरत दिखाए उसे? कैसे दिखाए कि साल के आखिरी जश्न में वह अकेली भटक रही है? वह लड़का उसके एकदम पास आ गया था। उसकी बाँह थामे और अंदर ले चला। वह अनमनी सी चलती गई, जैसे बिन पतवार नाव अपने को लहरों के भरोसे छोड़कर किनारे पहुंचने का ख्वाब देखती है। उसने पहले चारों तरफ देखा, सब लोग अपने में मशगूल थे, किसी को किसी की खबर न थी, सब किसी के साथ थे। हर तरफ बतकहियों का, ठहाकों का शोर उठ रहा था। सब नए साल के उन्माद में थे। ऐसी शाम को कोई भला अकेला बाहर थोड़े ना निकलता है। अकेली लड़की को देखकर लड़का उसके पास आ गया था। उसने निष्ठा को इशारा किया। निष्ठा न हैरान परेशान सी उसके पीछे पीछे चल पड़ी। कुछ तो था उस उसे उस लड़के के पीछे पीछे ठेल रहा था। उसका नाम तक नहीं जानती थी। नितांत अजनबी लड़का जो ठेठ हरियाणवी अंदाज में बात कर रहा था, अंग्रेजी बोलने के बावजूद उसका टोन छुप नहीं सका था। उसकी डील डॉल भी वैसी ही थी। पब के बाहर मौजूद बाउंसर जैसी काया थी उसकी। ऐसे अजनबी के बुलावे पर डिस्को के भीतर जाने का साहस जाने कैसे जुटा लिया। एक बार भी नहीं सोचा कि उसे क्या करना चाहिए या नहीं। कभी कभी समय के बहाव में बह जाना चाहिए। निष्ठा आगे बढ़ रही थी। पब में घुसते ही उसने नजर डाली। अंदर या तो जोड़े थे या मस्ती खोरों का समूह था। ओह, वो क्या यहाँ क्यों आ गई? क्यों वह उस अनजान की बातों में आ गई? जैसे ही वह उस कोने में पहुंची, एक वेटर उसके पास ड्रिंक लेकर आ गया।
सजवीर सर ने भिजवाई है। आप बैठिए, वो अभी आ रहे हैं। आपके लिए और ड्रिंक मैं लाता रहूँगा। निष्ठा ने ड्रिंक हाथ में ले लिया और जल्द ही उसके सामने उसका फेवरेट प्लेटर था, जिसमें कई तरह के पकौड़े थे जो उसे पसंद थे ड्रिंक के साथ। तो मिस्टर राजवीर नाम है। उसने चीज़ बॉल अपने मुंह में रखते हुए खुद से कहा, लड़की ब्यूटीफुल कर गई चुल। पूरा पब थिरक रहा था। जल्द ही उसका फेवरेट गाना बजने लगा। बेबी को बेस पसंद है। प्रियमवत के साथ वह न जाने कितनी बार इस पर थिरकी है। उसने अपना ड्रिंक टेबल पर रख दिया और डांस फ्लोर पर चली गई। जल्द ही वह कई लड़कों से घिर गई। ओह, अकेले नाच रही हो, कोई नहीं है साथ में, हमें ले लो साथ में। ओए लड़की ब्यूटीफुल, कहाँ से आई है, कहाँ जाएगी, इधर आ जा। डांस करने का नाटक करते हुए कोई उसकी ड्रेस के अंदर तक चिकोटी काट रहा था, कोई उसके जबरन गले लग रहा था। उसे कोई इधर से घेर रहा था तो कोई उधर से, कोई कहीं से छूने की कोशिश कर रहा था तो कोई कहीं से। निष्ठा को जल्द ही अपनी गलती का एहसास हो गया कि ड्रिंक करने के बाद उसे इस तरह फ्लोर पर नहीं आना था। तभी अचानक से उसने खुद को किसी की बाहों से घिरा हुआ पाया। हट सालों, इधर आया भी, टांगे तोड़कर हाथ में न दे दिया तो राजवीर नाम नहीं मेरा। चलिए मैम। ओ मिस्टर राजवीर, तो ये सब तुम्हारा प्लान था, बिठाओ पिलाओ खिलाओ और फिर लड़की को फंसाओ। Wow, so nice of you, you are a good planner I must say. Nishtha पर ड्रिंक का असर हो गया था और उसे लग रहा था कि अब वह अकेले नहीं चल पाएगी, मगर वह गुस्सा और हताशा सारा उगल देना चाहती थी। निष्ठा मैम बाहर निकलें, मेरी शिफ्ट खत्म हो गई है, चलिए आपको घर छोड़ देता हूँ, अभी आप होश में नहीं हैं। हम्म, नहीं होने दो होश में, क्या फ़र्क पड़ता है, प्रियमवत को क्या फ़र्क पड़ा और तुम्हें क्या फ़र्क पड़ेगा, सब लड़के एक ही तरह के होते हैं, चीटर। मैम चीटर ही सही, पर प्लीज़ चलिए ना। राजवीर ने उसका हाथ पकड़ा। निष्ठा ने चाहा कि अपना हाथ छुड़ा ले, मगर एक नशे का सरूर और राजवीर की बलिष्ठ भुजाएं, वह वह अपना हाथ नहीं छुड़ा पाई, मजबूरन उसके साथ चल पड़ी। तुम वैसे इतने खराब प्लानर नहीं हो, तुम्हें सब पता था। मेरी favourite platter, favourite drink, Priyamvad, oh gosh, you know a single bit about me, shit, how man, how. लड़खड़ाती हुई वह राजवीर की बाहों में ढेर हो गई। निष्ठा।
राजवीर उसे थामे हुए अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ रहा था। मैं आपको आज से नहीं, कई महीनों से देख रहा हूँ। आपका प्रियंवद के साथ आना, आपकी बातें सुनता था। आप सामान्य लड़की से अलग लगी मुझे। हमेशा अलग तरह की बातें सुनी आपकी। आप पब में भी अपने अंदाज में ड्रेसेस पहन कर आती थी, ग्रेसफुल लगती थी मुझे। और आप एक दिन पीले रंग के खादी कुर्ते में आई थी। उस दिन मुझे लगा कि ये लड़की कितनी अलग है, कितनी नेचुरल है, यह कतई बनावटी नहीं है। पीना है तो पीना है, प्यार करना है तो करना है। You are not at all hypocrite type. अच्छा, बड़ा गौर करते थे तुम। बाउंसर का ये भी काम है क्या? निष्ठा ने नशे में डूबी आंखें खोलकर उसे गौर से देखा। तुम्हें मैंने जितनी बार देखा, उस प्रियंवद से जलन हुई कि आखिर यह लड़की उसके पास क्यों है। और जब प्रियंवद को किसी और के साथ देखा, तब से मैं तुम्हें खोज रहा था। और देखो, तीन दिन से तुम भी यहीं का चक्कर लगा रही थी। अब प्लानर मैं बढ़िया हूँ या गॉड ऑलमाइटी? राजवीर ने उसे सीट पर बिठाया और सीट बेल्ट से कस दिया। निष्ठा राजवीर को गौर से देख रही थी। ये कैसा लड़का है, उसके बारे में इतना सब कैसे और क्यों जानता है? वह सीट पर संभल कर बैठ गई थी। नशे का झोंका आया और गया। क्या चाहते हो तुम? निष्ठा ने उसका हाथ पकड़ते हुए हैरानी से पूछा। उसकी आवाज में हैरानगी और अविश्वास का पुट था। तुम्हारा साथ, लेकिन मैं ही क्यों? अकेली हूँ इसलिए? यहाँ तो रोज मुझसे ज़्यादा ग्लैमरस लड़कियाँ आती हैं। जाने कितनों को तुमने उनके ठिकाने पहुँचाया होगा, कितनी तुम्हारी बाहों में ढेर हो गई होंगी। मैं ही क्यों? ये क्या है राजवीर, तुम्हें क्या लगता है? राजवीर मुस्कुराया। गाड़ी ड्राइव करते हुए वह कभी निष्ठा का चेहरा देख लेता था, कभी कभी सामने से आती हुई कोई गाड़ी की हेडलाइट उसकी आंखें चौंधिया देती। उसने वसंत कुंज पार करते ही गाड़ी हौज खास विलेज की मोड़ पर रोक दी। हम बहुत जल्दी आ गए, दूरी ही कितनी थी, सड़कें खाली हैं, समूची दिल्ली पार्टियों में व्यस्त है, ट्रैफिक कम है। तुम तो कभी सोती हो कभी जागती हो, कहाँ छोड़ूं तुम्हें? आज रात मैं अकेली घर नहीं जाना चाहती। समय क्या हुआ है? मैं नए साल पर अकेली नहीं रहना चाहती। कहीं भी ले चलो, जहाँ कुछ लोग तो हों, जहाँ हम साथ बैठकर नए साल का स्वागत कर सकें। कुछ खाओगी? ग्यारह बजे हैं, अभी नए साल आने में पूरा एक घंटा बाकी है। तब तक हम सड़कों पर चक्कर काटें। चलो सीपी कनेक्ट प्लस चलें।
उधर ट्रैफिक बंद है मैम जी, गाड़ी दूर खड़ी करके पैदल घूमना पड़ेगा और आपकी हालत पैदल चलने की नहीं है। मैं आपको आपके घर छोड़ सकता हूँ या फिर हम लॉन्ग ड्राइव पर चल सकते हैं। राजवीर ने उसका हाथ अपने हाथ में और जोर से पकड़ लिया। राजवीर की सांसें इस समय निष्ठा के बेहद नज़दीक थीं। राजवीर के हाथ उसके हाथों को कस रहे थे। तुम कहाँ रहते हो? फैमिली के साथ रहते हो? घर में कौन कौन है? निष्ठा सवाल दागे जा रही थी। शाहपुर जट जानती हो? वहीं रहता हूँ। महानगर के भीतर टिपिकल गांव है। दरवाजे पर दो भैंस बंधी होंगी। अंदर के कमरे में ताऊजी सो रहे होंगे। मेरे जाते ही जाग जाते हैं। तुम्हें देखते ही चिल्लाने लगेंगे। क्यों? लड़कियों से डर लगता है उन्हें? लड़कियां ही तो तलाश रहे हैं मेरे लिए। तुम्हें देखते ही खुशी के मारे चिल्लाने लगेंगे। निष्ठा ठहाके लगाने लगी। हरियाणवी ताऊ की कल्पना और भैंसों की उपस्थिति उसे हंसा रही थी। ठहाके के अतिरेक से आंखों में जमी हुई बूंदें छलक आई थीं। आंखें अपने ही जल में धुलकर साफ होती हैं। वह सब कुछ साफ साफ देख सकती थी। ठीक है, फिर तुम्हारे घर कॉफ़ी पीते हैं और नए साल का जश्न मनाते हैं। Are you serious? मने मेरे घर? राजवीर खुशी से झूम उठा था। हाँ, तुम्हारे ही घर। क्यों नहीं ले चलोगे? राजवीर ने गाड़ी घुमाई और अपने घर की तरफ मोड़ लिया। चौड़ी सड़क से गाड़ी पतली सड़क में जब घुसी तो निष्ठा दंग रह गई। उसने हौज खास विलेज की गली तो देखी थी, शाहपुर जट की गली की कल्पना तक नहीं की थी। एक तरफ दो मंजिला मकान थे, कुछ सिंगल स्टोरी भी थे जिसके बाहर भैंसें बंधी थीं। दरवाजे पर एक हाथ खाटें खड़ी नजर आईं। गली शुरू होते ही एक बड़े फैशन डिजाइनर का शोरूम दिखा। ये इलाका कहने को गांव है, यहाँ हर घर में फैशन डिजाइनर का वर्कशॉप है। बहुत महंगा गांव है। कई सरकारी दफ्तर भी खुले हैं यहाँ। रईसों का मोहल्ला है जी, कम मत समझना। यहाँ तो ताऊ दिखेंगे, उनके हैसियत का अंदाज़ा न लगा पाओगे। उनके बच्चे मर्सिडीज में घूमते हैं, उनके दरवाजे पर भैंस और बीएमडब्ल्यू दोनों खड़ी मिलेंगे। गांव नाम भर का है, दिल्ली इसे लील गई है। तुम खुश नहीं लग रहे हो राजवीर। निष्ठा, तुम अंदाजा नहीं लगा सकती हो कि हमने क्या खोया और क्या पाया है।
अरे यार, सीरियस मत हो। निष्ठा को याद आया, मम्मी ने चहकते हुए बताया था कि गांव में एटीएम मशीन लग गई है, हीरो होंडा का शोरूम खुल गया है, डोमिनोज वालों ने ज़मीन मांगी है। शहर के सबसे नज़दीक गांव होने से ज़मीन की कीमतें आसमान छू रही थीं। ओह, तो मेरा गांव भी एक दिन शाहपुरा जट हो जाएगा। निष्ठा, हमारे घर की लड़कियां पढ़ लिख कर बाहर निकल गई हैं। वे अपनी ही बिरादरी में शादी से इनकार कर रही हैं। उन्हें कम पढ़े लिखे बिगड़ैल लड़के नहीं चाहिए जो ज़मीनें बेचकर अमीर बने हैं। तो तुम इसीलिए सिंगल हो अभी तक? निष्ठा जोर से खिलखिलाई। यही समझ लो। राजवीर झेपा मगर निष्ठा की हंसी में शामिल हो गया था। राजवीर के घर के आगे पार्किंग स्पेस बहुत लंबा चौड़ा था। दो गाड़ियां पहले से लगी हुई थीं, तीसरी राजवीर ने पार्क की। सहारा देकर निष्ठा को गाड़ी से उतारा। निष्ठा लड़खड़ाती हुई राजवीर के कंधे से लग गई। कुछ पल दोनों उसी तरह रात के सन्नाटे में खड़े रहे। एक बात कहूँ, आज मैं भाषण देने के मूड में हूँ, सुनोगी? बुरा लगे तो कल से मत मिलना, मगर मैं कहे बिना नहीं रह सकता। मैं बहुत अनुभवी तो नहीं हूँ, मगर ज़िंदगी को करीब से देखा है। रोज़ इतने लोगों का सामना करता हूँ, उन्हें सुनता और झेलता हूँ कि ज़िंदगी को पहचानने लगा हूँ। शायद समझाने लायक पाता हूँ खुद को। निष्ठा ने खुद को संभाला, थोड़ी सचेत हुई। जाने क्या भाषण पिलाएगा, कहीं से भी टिपिकल मर्दों वाला ज्ञान न देने लगे कि जवान और अकेली लड़कियों को अकेले देर रात पब में नहीं आना चाहिए, सड़कों पर नहीं झूमना चाहिए, अजनबियों के साथ उनके घर नहीं जाना चाहिए। सुनते हैं क्या ज्ञान देता है, बोलो ना, कहीं बैठकर बातें करें। राजवीर के ताऊ ने बाहर अंजलि लकड़ियां छोड़ दी थी, उनसे हल्का धुआं अभी भी उठ रहा था। उसने कुछ सूखी लकड़ियां डालकर आग जलाई, प्लास्टिक की कुर्सियां ले आया, दोनों वहां जमकर बैठे। निष्ठा को यहाँ ज़्यादा आनंद आ रहा था। दिल्ली आने के बाद से इस तरह खुले में आग जलाकर कभी बैठी ही न थी। गांव की स्मृतियां बची हुई थीं। इस सर्द रात में वह थी, आग थी और गूंजता हुआ सन्नाटा था। घर से थोड़ी दूर पर कुछ पशु बैठे नजर आ रहे थे। आसपास की दुकानें रोशनी से जगमगा रही थीं। कहीं कहीं से तेज गाने बजने की आवाज़ें थीं। तुम कुछ कहना चाहते थे? आग सेकते हुए निष्ठा ने राजवीर से पूछा। आग चटक रही थी। उसकी तेज लपटों में राजवीर का चेहरा दमक रहा था।
मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ, आज से नहीं, जब से तुम्हें पहली बार देखा था। निष्ठा सिर झुकाए आग को देखती रही। हम अपने पब में रेगुलर आने वाले जोड़ियों को अच्छे से पहचानते हैं, खासकर लड़कियों को। राजवीर हंसा। निष्ठा सुनती रही। नई सुबह आ रही है, तुम अपनी पसंद की जिंदगी जियो, जो चाहे करो, तुम्हारे पंख हैं, अपने पास ही सुरक्षित रखना, कभी किसी पुरुष की निगरानी में मत देना। तुम ऐसा कह रहे हो? निष्ठा को उसकी बातों पर यकीन न हुआ। मैं तुम्हारी जिंदगी पर बहुत ज़्यादा हक नहीं समझता, अभी भी तो हम मिले हैं, मगर मुझे तुमसे ज़्यादा ज़िंदगी का तजुर्बा हासिल है। मेरी इकलौती बहन को इसी तरह किसी लड़के ने धोखा दिया था, वह मरते मरते बची। आज वो सुखी है, मगर मेरा परिवार उस हादसे को नहीं भूल पाया है। मैं तब से किसी अकेली लड़की को देखता हूँ तो उससे बात करने की कोशिश करता हूँ, उसकी मदद करता हूँ, उसे कम से कम घर तक ज़रूर छोड़ने की व्यवस्था करता हूँ। पब ऐसा ठिकाना है जहाँ हर वीकेंड कुछ जोड़े टूटते हैं, कुछ नए बनते हैं, कुछ लोग अचानक आना बंद कर देते हैं। तुम भी काफ़ी समय बाद आई, जबकि वो प्रियंवद हमेशा आता रहा नई लड़की के साथ। तभी मेरे दिमाग में खटका हुआ था। मेरे पास तुम तक पहुंचने का कोई रास्ता नहीं मिल रहा था। मैंने उनकी बातें भी सुनी थी, तभी से गहरी चिंता में पड़ गया था। इतनी शोर में तुम सबकी बातें भी सुनते हो? निष्ठा हंसी। जिन्हें बात करना होता है वे बाहर आकर बैठते हैं जहां हम खड़े होते हैं। जोड़ों को देखकर हम और सतर्क हो जाते हैं। ये हमारी ड्यूटी है। बातें सुनाई पड़ती हैं। प्रियंवद पर मैंने खास नज़र रखी थी जब तुम्हें नहीं देखा था तो। मुझे अकेले नहीं आना चाहिए था ना वहाँ? निष्ठा ने अफसोस में भरकर पूछा। अच्छा किया ना, भाग्य खींच कर लाता है। हमें इस तरह मिलना था ना। नई सुबह का आगाज एक साथ जो करना था। इस वीकेंड मेरी छुट्टी है, हम साथ चलेंगे वहाँ। मैं चाहता हूँ तुम प्रियंवद का सामना करो, उसके सामने डटकर खुशियाँ मनाओ। जितना टूटने का मातम मनाओगी वो उतना अपने अहंकार में डूबेगा। मैं समझता हूँ किसी रिश्ते से बाहर निकलने में समय लगता है, लेकिन जब यह सच्चाई पता चले कि तुम केवल उस रिश्ते में एक टाइम पास भर थी, निकलना बहुत आसान हो जाता है। ये प्यार तो कतई न था तुम दोनों का। तुम्हें भले प्यार लगता हो। राजवीर कुछ देर चुप रहा। रुको, मैं कुछ खाने पीने का सामान लाता हूँ। मेरे पास अच्छी सी रेड वाइन पड़ी है, लाता हूँ। ताऊ जग जाएं तो डरना मत, मस्त ताऊ जी हैं हमारे। आता हूँ।
राजवीर अंदर कुछ लेने चला गया। अंदर जाते जाते मुड़ा, अंदर बैठना पसंद करोगी या बाहर ही? बाहर ही अच्छा लग रहा है, बस गाने वाने बजा दो। आज की रात तो एक बजे तो गाने बजा ही सकते हैं। चाहो तो ताऊ जी को भी जगा दो, हम यहीं डांस बार बनाते हैं। आकाश की छतें तारे झिलमिल लड़ियां हैं, ये सड़क डांस फ्लोर बनेगी। निष्ठा कुर्सी से उठकर झूमने लगी थी। आग की गरमाई उसके समूचे जिस्म में बैठ रही थी। छाती का बोझ कम हुआ जा रहा था। उसने दूर गगन में तारों को देखा, कितने स्थिर, शांत और चमकते हुए। उसका चित्त अचानक स्थिर हो गया। अब समझ में आया कि प्रकृति कितनी बड़ी गुरु होती है। समय के घाव को भरने वाली मरहम भी कितने इशारे आते हैं प्रकृति को, कितने पाठ पढ़ाती है, हम कहाँ बूझ पाते हैं उसके इशारे। इतनी राहत कब मिली उसे याद नहीं आया। इस नीरव एकांत में वह बाहें फैलाकर झूम सकती थी, जहां किसी को गंधाती देह नहीं टकराती। सर्द हवाएं थीं, सफेद रात और कतारबद्ध पेड़, अंधेरे में बेखौफ खड़े पेड़, पत्तों से खड़खड़ाने की आवाज आ जाती थी, मानो परिंदों ने करवटें बदली हों या पंख फड़फड़ाए हों। इस सन्नाटे में वह राजवीर को बातें एकाग्र होकर समझ सकती थी। उसके शब्द उसके कानों में बजने लगे थे। उसे लगा उसका प्रिय गायक अरिजीत सिंह कोई मोहक आलाप ले रहा है। जीवन तेजी से उस रात बदल गया था। जीवन के सैलाब में उसने अपने को फिलहाल छोड़ दिया। निष्ठा ने उस पल सोचा, दो सुबहों के बीच रात आ जाती है अक्सर। सुबह को कोई रात नहीं रोक सकती, बस प्रतीक्षा को लंबी कर देती है, किसी यातना की तरह। नई सुबह का आगाज हो चुका था, उसे कैसे रोका जा सकता है? फूल, धूप, पानी और गंध सब फाड़ कर निकल जाते हैं। ये सब प्यार के अवयव ही हैं। अविश्वसनीय ढंग से उसके जीवन में नया सवेरा प्रवेश कर चुका था। उसे स्वीकारने में वक्त नहीं लगना चाहिए। ये बातें अव्यक्त नहीं रहें, इसका शिद्दत से उसे ख्याल आया। उसे अब प्रेम का स्थायी ठिकाना मिल गया था, जैसे तारों का स्थायी ठिकाना आकाश होता है। जिंदगी को प्रयोगशाला में बदलने से रोकना होगा। नए साल की शुरुआत और नए संकल्प उसके सामने थे।
वाइन की बोतल खोलते हुए राजवीर फुसफुसाया था, नए साल का संकल्प क्या है तुम्हारा कन्या? निष्ठा ने मोबाइल पर गाना बजाया, ऐसे ही जग में आती हैं सुबह, ऐसे ही शाम ढले। राजवीर चीखा, समय हो गया, काउंटडाउन शुरू, दस, नौ, आठ। तभी कुछ इमारतों में कुछ सेकंड के लिए बिजली गई और फिर भक से जली बत्तियां। आग के पास खड़ा राजवीर उंगलियों से काउंट कर रहा था, दो, एक, happy new year, happy new year है जी। ताऊ अंदर से बोलते हुए बाहर निकल आए थे। दूर से पटाखे चलने की आवाज़ें आने लगी थी। हैप्पी न्यू ईयर की धुन बज उठी थी। लोगों के चीखने की आवाज़ें आने लगी थी। नया साल 2018 की वह सुबह कुछ अलग सी थी, बेहद अलग। आप सभी श्रोताओं का कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।